का अरे शुर्फ दस साल में भारत का ग्यारवे नंबर से पांच्वे नंबर की कॉनमी बन जाना क्या एसे भूआ होगा क्या कि शुर्फ 10 साल में भारत का फोरेक्स नीज़व बढ़ करके 700 billion dollar के पार होग पहुँच जाना ये क्या ऐसे ही हुआ होगा क्या सिर्फ 10 साल में भारत का एक्सपोर्ट 700 billion dollar पार कर जाना क्या ऐसे ही हुआ होगा और ये तो अभी कुछ भी रही है अभी तो और भी आगे जाना है साथ्यों यहां बड़े बड़े जन्रालिस मौझूद है इंडिस्ट्री की लोग है सिविल सुसाइटी की दिगज है पोलिटिकल फील्ड के लोग भी है विरोक्यसी के भी लोग है आप जानते हैं कि हमारे यहां सरकारों में विरोक्यसी में काम कैसे होता रहा है फिर वो एक फ्रेक्टर क्या था जिसकी वज़र से यह बड़लाव आया वो एक फ्रेक्टर है नियत नियत सही तो काम सही और नियत कौन सी नेशन फर्स की नियत मेरे देश में कोई कमी नहीं है कि उसकी पहचान गरीब देश के रुप में हो हम दुनिया के सबसे युवा देश है एक समय में हम ज्ञान में विज्ञान में सबसे आगे रहे दुनिया की कोई बज़र नहीं है कि भारत किसी भी देश से पीछे रहे बस हमें नेशन फर्स की नियत के साथ आगे चलना है ये देश जो हमें इतना कुछ देता है हम उसमें सिर्फ रहते हैं या फिर देश के लिए कुछ अलग करते भी हैं ये फर्क बहुत बारीक है लेकिन बारीक सा फर्क ही देश को आगे ले जाता है जिस दिन आप अपने काम को देश के साथ जोड लेंगे आप जो कुछ भी है आप डॉक्टर हैं इंजिनी है रहे हैं स्टार्ट अप शुरू कर रहे हैं जिस दिन आप अपने काम को देश के लक्षों के साथ जोड लेंगे तो समझ लिजिएगा कि नेशन फर्स का बीच आप में अंकुरित हो गया है यही नेशन फर्स का बीच आज सरकार में सस्टम में हर व्यवस्ता में हर व्यक्ति में देश के कौने कौने में राइजिंग भारत का आधार मन रहा है सिर्फ अपने लिए ही जिए पिर अपने लिए जिए तो क्या जिए जीना है तो देश के लिए और मरना भी है तो देश के लिए साथ योट 2014 से पहले और आज की स्थिति में एक और ऐसा अंतर आया है जिसकी उतनी चर्चा नहीं होती है इस चर्चा देश की साख से जुड़ी है जिस देश की साख गिर रही हो वो देश के लोगों का स्वाविमान भी उंचा नहीं रह सकता 2014 के पहले भारते साथ क्या थे थे अब याँ दिजिए 2014 से पहले घर घर में ब्रस्टाचार बड़ा मुद्धा था देश की साख गिर रही थी लेकिन तब की सरकार जूठे तरकों के आधार पर अपने गोटानों को डिफेंट करने में जूटी रहती थी आज सिती एक दम अलग है आज सरकार ब्रस्टाचार पर कड़े एक्शन ले रही है जो एक्शन लिया उसका हिसाब दे रही है और ब्रस्टाचारी जूट बोल बोल कर खुद बच्चाओं की मुद्रा में हैं तब देश पूछता था कि पावर्फुल लोगों पर EDCBI जैसी एक्शन क्यों नहीं लेती ये सवाल पूछा जाता था आज पावर्फुल और बस्ट लोग पूछ रहे हैं कि एजन्सिया उन पर एक्शन क्यों ले रही है ये अंतर दस संगलों में आया है बात वही है नियत सही तो काम सही